हेलो बच्चों, आज मैं आपको class 6 जिसका विषय मेरे पास यहाँ पर गणित है, इसकी वर्कशीट नंबर 15 समझाऊंगी, जिसकी डेट है हमारे पास 17 नवंबर 2020। आज की वर्कशीट में भी हम भिन्न के बारे में ही बात करेंगे, लेकिन आज ये देखेंगे कि भिन्न कितने प्रकार के होते हैं और वो कौन-कौन से होते हैं। ठीक है, तो कुछ आज की वर्कशीट में सीखने वाले हैं हम भिन्न कितने प्रकार के होते हैं और कुछ अपनी नेक्स्ट वर्कशीट में सीखेंगे। चलिए आज देखते हैं कौन-कौन से सीखने वाले हैं। आज हम तीन तरीके के सीखने वाले हैं, उचित, विषम और मिश्रित। ये तीन भिन्न क्या होते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको पता ही है ना कि भिन्न होता क्या है, किसी भी एक संपूर्ण का हिस्सा। जैसे अगर मैं यहाँ पर एक ये बॉक्स बना दूं, इसको चार भागों में बांट दूं और एक पार्ट इसका छायांकित है, तो मैं आपसे पूछूं कि मुझे इसका भिन्न बताओ कि कितना पार्ट इसका छायांकित है, तो आप क्या करने वाले हो, वन बाय फोर मुझे बताने वाले हो, क्योंकि ये चार भागों में बटा हुआ है तो नीचे तो चार आएगा हर में, और अंश में वो आएगा जितने भाग में आपने इसमें ये भर रखा है, कलर भर रखा है, ये वाला एक, तो वन बाय फोर आ गया, तो इसको भिन्न बोलते हैं, है ना। चलिए अब जानते हैं कि उचित भिन्न होता क्या है हमारे पास। देखो, उचित भिन्न वो भिन्न होता है जिसमें जो आपका अंश होता है वो हमेशा छोटा होता है किससे, हर से, हमेशा। जैसे कि अगर मैं आपको एक उदाहरण दूं यहाँ पर, तो टू बाय थ्री, तो आप देखो यहाँ पर आपके पास जो हर है वो तीन है और जो आपके पास अंश है वो दो है, है नहीं है। तो देखो तीन बड़ा है और दो छोटा है, तो ये आपका क्या है, उचित भिन्न। ठीक है, तो उचित भिन्न में हमेशा अंश जो है वो छोटा होता है हर से। ठीक है, जबकि जो विषम भिन्न होता है, एक मिनट, इसमें पता है क्या होता है, इसमें उल्टा होता है। इसमें जो आपका अंश होता है ना वो बड़ा होता है हर से। अगर मैं आपको कोई उदाहरण दूं इसका, तो इसी को पलट देते हैं हम, थ्री बाय टू कर देते हैं। अब की बार आपके पास अंश जो है ना वो आपके पास तीन है और जो आपके पास हर है वो आपके पास दो है। तो देखो आपका हर छोटा है और अंश बड़ा है, तो जब आपका अंश बड़ा हो ना और हर छोटा हो तो वो विषम भिन्न है, और जब आपका अंश छोटा और हर बड़ा हो तो वो उचित भिन्न है। ठीक है, वही सारी चीज आपके पास यहाँ पर लिखी हुई है, दोनों में यही चीज लिखी है। एक और चीज यहाँ पर लिखी है, देखो जो विषम भिन्न है, जैसे इन्होंने यहाँ पर भी ये थ्री बाई टू लिया है। ठीक है, अब वो कह रहा है ऐसा संभव नहीं है कि तीन में से दो हिस्से लिए जाएं, इस प्रकार के भिन्न को हम विषम भिन्न कहते हैं। ठीक है, जिसमें हर अंश से छोटा होता है। ठीक है, जो हर है वो अंश से क्या होता है, छोटा होता है। ऐसा संभव नहीं है ना कि आप दो में से तीन हिस्से ले लो, नहीं हो सकता ना, इसलिए हम उसे विषम भिन्न कहते हैं। ठीक है, तो आपको उचित भिन्न और विषम भिन्न पता चल गया। अब रह गया मिश्रित भिन्न, ये क्या होता है, चलिए ये भी जान लेते हैं। ये सब कुछ आपके पास वही लिखा हुआ है। देखो मिश्रित भिन्न है क्या, तो यहाँ पर ना आपको एक उदाहरण से समझाया हुआ है, एक प्रश्न दे रखा है उससे समझाया हुआ है। प्रश्न है क्या, सीमा, रीमा और राहुल के पास चार सेब हैं, वह इन चारों सेबों को आपस में बराबर बांटना चाहते हैं, बताओ प्रत्येक बच्चे को कितना सेब मिल, कितने मिलेंगे। देखो तीन बच्चे हैं यहाँ पर, सीमा, ठीक है, एक है आपके पास यहाँ पर रीमा और एक है आपके पास यहाँ पर राहुल। ठीक है, इन तीनों के पास मिलाकर ना चार सेब है। अब ये चारों सेब, चार सेब जो है, इन तीनों में बराबर बांटने हैं। तो कैसे बांटोगे? देखो अगर तीन सेब होते हैं तो आप तीनों को एक एक दे देते हैं, यही करते हैं। चलो पहले आप यही सोच के ना तीनों को एक एक दे ही दो। तीन सेब तो निकल गए आपके पास से, अब आपके पास बचा एक सेब। अब एक सेब तीनों को देना है तो एक सेब के आप क्या करोगे, तीन टुकड़े करोगे और इन्हें दे दोगे तीनों को। तो वन थर्ड आप इसको दे दोगे, वन थर्ड रीमा को दे दोगे और वन थर्ड आप क्या करोगे, राहुल को दे दोगे। ये करोगे तो जो ये आपके पास आया, ये वाला जो भिन्न आया, एक तो आपने पूरा दिया और एक का एक भाग दिया, तो उसको हम बोलते हैं मिश्रित भिन्न। मिश्रित भिन्न, ठीक है, जिसमें एक पूरा होता है हिस्सा और एक का कुछ हिस्सा होता है। ठीक है, एक तो पूरा होता है और एक पूरे का कुछ हिस्सा होता है, उसको हम बोलते हैं मिश्रित भिन्न। ठीक है ना, तो मिश्रित भिन्न भी आपको पता चल गया, उचित भी पता चल गया और विषम भी पता चल गया। अब यहाँ पर बात आती है कि अगर जो ये मिश्रित भिन्न है जो हमने निकाला है, अगर हम इसको विषम भिन्न में बदलें तो कैसे बदलेंगे? तो बहुत आसान है इसको बदलना। जैसे आपके पास यहाँ टू वन बाय नाइन दे रखा है, आप पता है क्या करो, जो ये वाला नाइन है ना, इसको इस टू से क्या करो, मल्टीप्लाई कर दो। जो भी इसका आंसर आएगा ना, उसमें जो हमेशा आपके पास अंश में लिखा होता है उसको जोड़ दो हमेशा, ठीक है, और नीचे वाला हर ये जो नाइन था वो ऐसे ही रहेगा। तो टू नाइन जा एटीन, एटीन में वन प्लस करोगे तो नाइनटीन, नाइनटीन बाय नाइन आपका आंसर आ गया। ठीक है, तो मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में हम बदल सकते हैं। कैसे बदलेंगे? जो भी आपके पास हर है उसको जो वो पूर्ण संख्या है, ये पूरा वाला जो भाग है, इससे आप क्या करो, पूरे वाले से गुना कर दो और जो भी आपका उत्तर आए उससे जो अंश में लिखा है उसको जोड़ दो उत्तर में, बस आपका आ जाएगा मिश्रित भिन्न। ठीक है, चलिए इसके कुछ क्वेश्चंस भी हमें दे रखे हैं, वो देख लेते हैं। जैसे कि आपको प्रश्न एक में कह रहा है, निम्न में से उचित भिन्न पहचाने और उन पर गोला लगाए। तो उचित भिन्न ढूँढने और गोला लगाना है। तो उचित भिन्न था क्या, जिसमें जो मेरा अंश होता है वो छोटा होता है, हर जो होता है वो बड़ा होता है। तो जहां जहां हर बड़ा है और अंश छोटा है उस पर गोला लगा देते हैं। सिक्स बाय सेवन तो हर बड़ा है क्योंकि हर यहाँ सेवन है, गोला लगा दो। एट बाय नाइन, यहाँ पर भी नाइन, अंश हर बड़ा है तो इस पर भी गोला लग जाएगा। इलेवन बाय फाइव, तो देखो यहाँ पर आपका हर छोटा है फाइव और अंश बड़ा है, तो ये उचित नहीं, बीच में भिन्न है, इस पर गोला नहीं लगाना। फोर बाय नाइन बिल्कुल ये भी होगा क्योंकि यहाँ नाइन बड़ा है और फोर छोटा है। थ्री बाय फाइव ये भी होगा क्योंकि यहाँ फाइव बड़ा और थ्री छोटा है, हर बड़ा है ना। फाइव बाय सेवन ये भी होगा क्योंकि यहाँ पर भी आपका हर भरा है और अंश छोटा है। नाइन बाय फाइव ये नहीं होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपका अंश भरा है और हर छोटा है, तो ये आपका उत्तर हो गया। ठीक है, अब दूसरा प्रश्न देखते हैं हम यहाँ पर। इसमें कहना है निम्न मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में बदलें। तो मिश्रित को किसमें करना है, विषम में बदलना है। तो अभी हमने जाना था ना इसको हम कैसे करने वाले हैं, तो क्या कर रहे थे हम, जो ये हर था ना इसको जो पूर्ण था, ठीक है, पूर्ण भिन्न था, इससे हमने क्या किया, गुना कर दिया और जो अंश में लिखा था उससे जोड़ना था। तो टू थ्री जा six plus one seven by three आपका आंसर आ गया।
ठीक है, अगर हम इसका दूसरा देखें सेवन टू बाय नाइन, वही करना है मैंने, सेवन को नाइन से मल्टीप्लाई करूंगी और जो आंसर आएगा उसमें टू प्लस कर दूंगी। ठीक है, तो सेवन नाइन से कितना होगा, sixty three plus two sixty five हो गया, अपॉन में थ्री। एक चीज़ याद रखिएगा, पहले मल्टीप्लाई करना है बाद में प्लस करना है, गलती से भी आप पहले प्लस मत कर देना वरना गलत हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, एक सेकेंड एक सेकेंड, यहाँ छोटी सी मिस्टेक हो गई है। अब मिस्टेक हुई क्या है, मैंने जो यहाँ है ना इसमें पार्ट वन का लिख दिया है, तो हम इसको नाइन लिख देते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट का आंसर इसका आपका आ गया यहाँ पर सेवन बाय थ्री और सेकंड का आंसर आ गया सिक्सटी फाइव बाय नाइन, ये आपका आंसर हो गया। तो इसी के साथ हमारी worksheet नंबर 15 कंप्लीट हो गई है। अब worksheet नंबर 16 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.